आज हम बनाएंगे मेथी के साग। जब भी साग बनता है ना घर पे तो ऐसा लगता है कि आज कुछ हेल्दी खाया जा रहा है। और मेथी के साथ में अगर चुकंदर यानी कि beetroot डाल दे तो ये बहुत ही अच्छा एक फूड आइटम होगा। तो चलिए आज बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाते हैं झटपट मेथी के साग। तो hello everyone, welcome to love kitchen. यहाँ पे हमने दो बंच ले लिया है मेथी के साग। हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है, धुल लिया है और मेथी साग के जो नरम डंठल है हमने यहाँ पे ऐड किया है। आप अगर नहीं डालना चाहते हो बस नरम मुलायम पत्तियाँ को ले सकते हो। तो चलिए मेथी साग को सबसे पहले हम काट लेते हैं। तो एकदम अच्छे से चॉप कर लिया है, बारीक बारीक हमने साग को काट लिया है। फ्रेंड्स, इसमें आप पालक डालना चाहो या फिर बथुआ भी डालना चाहो ना, दूसरे कोई साग मिलाना चाहो तो मिक्स्ड साग भी बना सकते हो। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई बिठा दिया है गैस पे, डाल दे रही हूँ सरसों का तेल। तेल गरम होते ही आधी चम्मच हमने डाला है जीरा। डाल दे रही हूँ एक सूखी मिर्ची एकदम बारीक काट के। लहसुन के कलियाँ मैंने आठ से दस बारीक काट लिया है। तीन मीडियम साइज़ के आलू डाला है चॉप करके और एक मीडियम साइज़ का चुकंदर बारीक बारीक काट के डाला है। दो मीडियम साइज़ का प्याज इस तरीके से आप सारे मिक्स करेंगे और एक साथ में भी फ्राई करेंगे। इससे टाइम का बहुत ही बचत होते हैं और उतना ही टेस्टी बनते हैं। सब्जियों को जल्दी फ्राई होने के लिए स्वाद अनुसार नमक हमने डाल दिया है। मिक्स कर देंगे। beetroot डालने से जहाँ इसके हेल्थ बेनिफिट और ज़्यादा बढ़ जाते हैं और साथ में जो मेथी के कड़वाहट है ना वो भी कम हो जाते हैं और हल्का सा मीठे बना जाते हैं साग में। तो इस टाइम हमने ढक्कन बंद करके पाँच मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम में कर दिया है। तो ये देखिए अब आलू और जो beetroot है वो बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, अंदर से पक चुके हैं। मैं आपको आलू चेक करके दिखा रही हूँ, ये देखिए बिल्कुल पक गए हैं। अब डाल दे रही हूँ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, मिक्स करेंगे। अब हम कटे हुए साग को डालेंगे। अब इस टाइम हमने फ्लेम को हाई कर दिया है और अच्छे से इस तरीके से मिक्स्ड कर लेंगे। डाल दे रही हूँ एक मुट्ठी भर हरे मटर, चॉप की हुई मिर्च हमने डाला है, स्वाद अनुसार मिर्च डालिए, मिक्स्ड करेंगे।
इस तरीके से मिक्स करते हुए थोड़ा सा हमने फ्राई कर लिया है। अब इस टाइम डाल दे रही हूँ एक कप बैंगन। तो बैंगन को ना आप चाहे तो अलग से तेल से फ्राई करके भी डाल सकते हो, लेकिन इस तरीके से साग के ऊपर से डालने से ना बहुत ही कम तेल से बन के तैयार हो जाते हैं। और जब बन के तैयार होंगे ना वो पता भी नहीं चलेगा कि बैंगन को हमने अलग से फ्राई नहीं किया है। ढक्कन को हमने बंद कर दिया है। स्लो फ्लेम में इस तरीके से हम पकाएंगे और दो से तीन बार हमने ढक्कन खोल के चला दिया था। तो ये देखिए साग में से ना एक सौंधा सौंधा खुशबू आ रहे हैं, क्योंकि इस साग में बिल्कुल भी हमने पानी नहीं डाला है और साग का जितना पानी निकला था वो बिल्कुल सूख चुके हैं। बैंगन आप देख रहे हो बिल्कुल पके हुए हैं, बिल्कुल रेडी है आज के हमारे मेथी के साग। तो मैं फ्लेम को ऑफ कर दे रही हूँ और चल रही हूँ प्लेट के तरफ। तो ये देखिए एकदम हेल्दी और बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही कम तेल से और बिना कोई मसाले से सुपर टेस्टी मेथी और beetroot की सब्जी आप इस तरीके से बना के ज़रूर खाएं। मुझे उम्मीद है आपको भी पसंद आएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए। आपको मेथी के साग कैसा लगता है कमेंट करके बताइए। रोज़ाना नया नया टेस्टी हेल्दी यूनिक रेसिपीज़ देखने के लिए Love kitchen चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली रेसिपी में। Tata bye bye, take care.